की तमाम ताजा तरीन खबरें जानने के लिए aawazindianews को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं।
बोली बामनवास से श्रद्धा ओम त्रिवेदी की रिपोर्ट के अनुसार सड़क मार्ग ठीक करने की मांग को लेकर ग्रामीणों में आक्रोश। क्षेत्र के बड़ा गांव सरोवर ग्राम पंचायत मुख्यालय से लेकर ग्राम रवासा तक के तीन किलोमीटर सड़क मार्ग को ठीक करने की मांग को लेकर ग्रामीणों में आक्रोश बना हुआ है। इस मामले को लेकर बड़ा गांव सरवर के वीर तेजाजी प्रांगण में ग्रामीणों ने एक बैठक आयोजित की, जिसमें भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के प्रदेश मंत्री व मंडल अध्यक्ष राम अवतार मीणा, पंचायत समिति प्रधान कृष्ण पोषवाल, युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष लोकेश कुमार शर्मा को बुलाकर ग्रामीणों ने समस्याओं से अवगत कराया। जनप्रतिनिधियों ने ग्रामीणों के मध्य बैठकर उनकी समस्याएं सुनी एवं तत्काल बोली उपखंड अधिकारी बद्री नारायण मीणा व सार्वजनिक निर्माण विभाग के अधिशासी अभियंता बदन सिंह गुज्जर को समस्या से अवगत कराया। मामले की गंभीरता को देखते हुए सार्वजनिक निर्माण विभाग के सहायक अभियंता सोमराज मीणा व कनिष्ठ अभियंता बहादुर सिंह गुज्जर मौके पर पहुंचे एवं सड़क मार्ग को 10 दिन में ठीक करने को लेकर ग्रामीणों से आम सहमति बनाकर लिखित में दी गई। इसके बाद प्रदेश मंत्री प्रधान व अध्यक्ष की उपस्थिति में ग्रामीणों ने एसडीएम कार्यालय बोली पहुंचकर हस्ताक्षर युक्त सहमति का ज्ञापन पत्र दिया, जिस पर उपखंड अधिकारी बद्री नारायण मीणा ने अपनी देखरेख में 10 दिन में सड़क मार्ग को पीएमएफटी योजना के तहत ठीक कराने का आश्वासन दिया। धरना प्रदर्शन के दौरान दयाराम मीणा, हरिओम पुजारी, मदन बेरवा, भरत मीणा, हनुमान सिंह राजावत, राजेंद्र मीणा, राधेश्याम पुजारी व पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष धारा सिंह गुज्जर सहित सैकड़ों लोग उपस्थित थे। गौरतलब है कि इस तीन किलोमीटर मार्ग पर कई वर्षों से सड़क क्षतिग्रस्त होकर जगह जगह खड्डे हो रहे थे। इसे ठीक करने के लिए ग्रामीणों ने अनेकों बार प्रशासन को लिखित में अवगत कराया, लेकिन किसी प्रकार का कोई ध्यान नहीं देने पर ग्रामीणों ने यह कार्रवाई की। इस मार्ग पर छात्र छात्रा एवं विद्यालयों की बस कोई भी सही ढंग से चल नहीं पाते थे। इस कारण इस मार्ग से गुजरने वाले अनेकों गांव के ग्रामीणों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ता था।